आर मौरेय चानल में आपका स्वागत है आकासी विजली दोस्तों आज इसके बारे में जानते हैं क्योंकि आकासी विजली और जो विजलिया है उससे बहुत ही अधिक ताकतवर होती है सक्तिशाली होती है इसमें जान जाने के खत्रे बहुत जादा होते हैं इसका तापमान उपरी सतह से कहीं अधिक होता है लगभग तीन सो किलो वाड यानि ये करीब 25.5 करों वाड या इससे भी बढ़ जाती है और एक अरब बूल्ट तक हो जाती है इसकी जो शक्ती है जो जटके है तो जो करेंट लगने का इसमें पावर है ये बहुत ही अधिक होता है आप समझ सकते हैं कि चार सो वाड की विजली से हम इतने सारे मशीने चला लेते हैं सब कुछ कर लेते हैं अगर थोड़ा सा लग जा तो व्यक्ति की जान नहीं बजती और ये कहीं तीन सो किलो वाड की विजली है दोस्तों इसमें तीन चीजे होती है पहली चीज होती है कि लाइटिंग फ्लैस लाइटिंग और थंडर मतलब विजली का बनना चमकना और कहीं न कहीं तड़ तड़ाना कैसे बनती है मैं इसको बताती हूं क्यूंकि ये अक्सर जुन और जुलाई के महिमें में विजली जादा गिरती है वैसे तो पूरे संसार में इस विजली का जो आकासी विजली है प्रकोफ है लेकिन अपने भारत में सबसे अधिक है और पूरे इसकी जनगर्णा, इसकी देखने के बाद इसको ये पता चला है कि भारत में सबसे अधिक ये आकासी विजली से लोग मरते हैं दोस्तों जब हवाएं धंडी होती है, संगनीत होती है और वो बादल बनाती है में कंसेंडेंट होकर वो बादल बनाती है और बादलों में ये गर्म हवा प्रविश्ट कर जाती है जिससे पॉस्टिव चार्च हो जाता है और नीची की हवाएं वो कहीं नम रहती है या ठंडी रहती है जो निगेटिव चार्ज मतलब धनावात्मक आविश और रिड़ावात्मक आवेश होते हैं ये जो बादल है इससे करीब 8 से 10 किलो मीटर नीचे ठंडी आवा है और बादल के बीच में या उपरी भांग में गरम हुआ है इन दोनों तरह के आवेशों में एक बहुत ही अलग क्रिया होती है जब ये दोनों आपस में मिलती है तो अपोजिट आवेश के कारण इसमें एक क्रिया होती है जिससे ये बिजली आकासी बिजली का निर्मान होता है और इसकी रगड से टकराव से उसमें से फ्लैस लाटिंग जो बहुत तेज चमकती जाती है वो उपर शे नीचे की तरफ गिरती हुई नजर आती है वो बन जाती है और थंडर कड़ कड़ा हट की आवाज बहुत तेज आवाज जिसमें कान के परदे फटने शीसे फटने या लोगों को हाट आटाइक आने के खत्रे बहुत जादा होती है दोस्तों इससे बहुत सारी चीजे की जाती है लेकिन मैं एक चीज बताऊं आपको कि जब भी आकासी बिजली उत्पन होती है तो ये उपर बादलों शुरू होती है और ये नीचे जमीन पर आती है इसके लिए इसको कंड़क्टर संचालक की जरूरत पड़ती है बिना संचालक का ये धरत प्रली पर नहीं गिर सकती जमीन पर नहीं आ सकते और यह आस्मान में भी देर तक नहीं रह सकती तो इसको जमीन पर आना ही है अब इसके आने की रास्ते हैं जो संचालक है वो हरा पेड पाणी टावर और इस तरह की जितनी भी एलेक्ट्रिस्टिटी की चीजे होती है जो बिजली से समंदीत खंभे या समान होते हैं उसमें ये बहुत ही तीज करती है कनेक्ट करती है उसके थ्रू नीचे आती है दोस्तों अगर बिजली चमक रही है बहुत ज्यादा तरतरहाट के आवाज आ है तो पहला काम करना चाहिए कि आपको जितना जल्दी हो सके अगर कोई घर है कमरा है छुपने की जगह है तो उसके अंदर आ खूली जगह पे नहीं रहना चाहिए बिल्कुल आप पेड़ों के नीचे मत रहे अक्सर देखा जाता है कि जब बारिश होती है तो लोग पेड़ के नीचे छुप जाते हैं आप पानी से थोड़ा बच जाएंगे लेकिन खत्रा बहुत जादा बढ़ जाता है क्योंकि वह होगे नहीं आप जब घर बनवाते हैं तो अक्सर इसका ध्यान नहीं रखते आपको यह लगता है कि उपर के जो विजली के खम में हैं तो हम अपने छत पे चड़ेंगे तो वहां पर इसके लगने से खत्रे होंगे वह खत्रा तो है दोस्तों साथ में सबसे बड़ा खत्रा है कि जब ऐसे आकासी विजली का जब अटेक होता है अकासी विजली गिरती है तो उसमें घर के उपर अटेक होता है अगर छत के ऊपर कोई है तो जान जाने का खत्रा होता है तो ऐसे मैं घर बिल्कुल ना बनवाएं तीसरी चीज कि सेड युक्त लोहे युक्त जगों पर कोशिश करें ना रुकें और अगर बिजली चमक रही हैं तो आप कई लोग हैं तो एक दूसरे का हाथ पकड़ कर बिल्कुल ना बैटिए आप दूर-दूर हो जाएए कान को बंद कर लीजिए अपने सारे जो भी एलेक्ट्रिक आपके पास सामान पड़े हुए हैं जैसे मुबाइल आपके पास है रेडियो है बहुत सारी चीजे टीवी है घर में फ्रीज है तो इसको आप आफ कर लीजिए इससे आपका बचाओ बहुत ज़्यादा हो जाएगा या तो अगर बारी शोर ये बिजली चमक रही है आपके घर में लाइट है बैटरी है इन्वर्टर चलाए रहते हैं तो तीज अगर इसका अटेक हो रहा है तरतरहड के आवाज जादा हो रही है बिजली की धमा जादा हो रही है तो आप सब कुश आफ कर दीजिए इससे ब कभी ऐसा होता है तो वहीं पर बिजली उत्रेगी और वहां से चली जाएगी अब यह जान लेते हैं कि यह बिजली का करेंट कितने तरह का होता है या लोग इससे कैसे प्रभावित हो जाते हैं कैसे जाने चली जाती है तो दोस्तों यह दो तरह का होता है पहली चीज़ कि लगता है और ब्यक्ति की मृत्तु होती है दूसरी चीज होती है कि जब यह नम की जगां पर और बारिश का समय है नमियुक्त सतह होती ही होती है तो ताला बोगेरे इस तरह की चीजों में जहां पर पानी इकठा है यह बिजली उतरती है जमीन पर तो वहां बहुत दूर तर वो कही न कही करण करण का फैलाव कर देती है तो आप उस जल में ना जाए लेकिन सतह पे हैं तो वहां पर भी करण लग सकता है दोस्तों इससे बचने के लिए आपको इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है और सबसे ज़्यादा यह आप जानते हैं बारिश के महीने में ही बिजली गिरती हुई नजर आती है और दूसरी चीज है कि यह तब बहुत ज़्यादा होती है जब धूप और बारिश मतला मौसम का बहुत ही ज़्यादा फेर बदल होता है गर्मी के बाद सडेन बारिश को होना और दूसरी चीज मैं आपको बता दूँ कि यह सुबा मे बहुत ही कम देखने मिलती है यह अक्सर दो पहर या उसके बाद वाले टाइम में ही आकासी विजली गरती है तो दोस्तों मुझे उमीद है कि आप आकासी विजली के बारे में अच्छी तरह से समझ गए होंगे इसके बचाओ के बारे में भी आप समझ गए होंगे अगर अभ वीडियों से मिलती रहती है और इसके लिए आपको शेयर करना आपको लाइक करना और कमेंट बॉक्स के तुरू कुछ पूछना तो प्लीज आप पूछें और हिर्दय की गहराई से आप लोग को बहुत-बहुत धन्यवाद